Quickias. Compose your dream.
Hello दोस्तों, Quickias में आपका स्वागत है। हमारे चैनल द्वारा लगातार एनसीईआरटी क्लास आप लोगों को प्रोवाइड कराई जा रही है। आज हम लोग विज्ञान क्लास सिक्स एनसीईआरटी को देखेंगे। ये तीसरा पार्ट है। इसी तरह के सारे अलग-अलग पार्ट में आपको मिल जाएगा। आप लोग अच्छे से वीडियो देखिएगा। किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है तो आप कमेंट करके पूछिएगा, उसका जवाब आपको दिया जाएगा। आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसका लिंक वीडियो कमेंट में शेयर कर दूंगा, आप ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ डेली टेस्ट होता है तो आप डेली टेस्ट भी दे सकते हैं। ठीक है, हम लोग शुरू करते हैं सीधे लेसन की ओर। ये क्लास सिक्स NCERT science में नौवां चैप्टर है, सजीव विशेषताएं और आवास। जो सजीव होते हैं ये पर्यावरण के घटक होते हैं, ठीक है, जिसे हम जैविक घटक कहते हैं। तो उनकी क्या विशेषताएं हैं और उनके क्या आवास हैं। जितने भी जीव पाए जाते हैं, चाहे वो पौधे हों और चाहे वो आपका जीव हो, सबके जो है अपने अपने आवास होते हैं और उसी आवास में उनका जो है अधिकतर जो है उनका विकास होता है। अगर उनका आवास, किसी भी सजीव का अगर आवास बदल जाएगा तो वो जो है डिस्टर्ब हो जाएंगे और वो जो है क्या हो जाएंगे, समाप्त हो जाएंगे या नष्ट हो जाएंगे। जैसे कि एग्जाम्पल देते हैं, सेब। सेब का जो खेती होती है वो पहाड़ों पर होती है। अगर सेब की खेती मैदानों में होने लगेगी तो वो प्रोडक्शन नहीं हो सकता है, वो डेवलपमेंट उसका नहीं हो सकता है। तो जितने भी सजीव होते हैं सबका अपना एक आवास होता है, इसी के बारे में इस चैप्टर में बताया गया है। ठीक है, यहाँ लिखा है कि पहेली और बूझो छुट्टियों में अनेक रोमांचक स्थानों की सैर पर गई। ये एक इंट्रोडक्शन दिया गया है, थोड़ा इसको समझना जरूरी है। लिखा है, ऐसी ही एक यात्रा पर वह ऋषिकेश में गंगा नदी देखने गए। उन्होंने हिमालय की हिमाच्छादित पर्वत श्रृंखला के कुछ पर्वतों पर पर्वतारोहण किया, जहां बहुत ठंड थी। इन पर्वतों पर उन्होंने ओक, चीड़ और देवदार जैसे वृक्षों को देखा। तो आपको यहाँ एक आपको ये चीज मिल गया कि ओक, चीड़ और देवदार के पेड़ कहाँ पाए जाते हैं, तो ये हिमालय में पाए जाते हैं, पर्वतों पर पाए जाते हैं। तो आपको ये नोट कर लेना है कि पूछा जाएगा कि ओक, चीड़ और देवदार के पेड़ कहाँ पाए जाते हैं, तो आपको बता देना है ये हिमालय में पाए जाते हैं। तो आपको इससे ये पढ़ के पता चला कि ये पौधे अगर पेड़ पौधे हिमालय में पाए जा रहे हैं तो ये गंगा के मैदान में नहीं पाए जाएंगे, ये दक्षिण भारत में नहीं पाए जाएंगे। क्यों? क्योंकि ये जहाँ पर ठंडी अधिक होती है वहीं ये पौधे पाए जाते हैं। इसीलिए इस चैप्टर का जो नाम है वो क्या रखा गया है, तो चैप्टर का नाम है जो है सजीवों का आवास। तो हर सजीव का, चाहे वो पौधा हो और चाहे जीव जंतु हो, सबके अपने आवास होते हैं और वो उनकी कुछ अपनी विशेषताएं होती हैं। तो ओक, चीड़, देवदार आपको पता चल गया कहाँ पाए जाते हैं, ये हिमालय में। जैसे अनेक वृक्ष जो है देखे जो उनके मैदानी क्षेत्र के वृक्षों से अधिक भिन्न थे। तो जो मैदानी क्षेत्र में वृक्ष पाए जाएंगे, पेड़ पाए जाएंगे, वो पर्वतों पर नहीं पाए जाएंगे। ठीक है, और वही चीज रेगिस्तान में भी लागू होता है। यहाँ लिखा है, और एक अभियान में उन्होंने राजस्थान की यात्रा की और ऊंट पर उष्ण मरुस्थल भी घूमे। यहाँ उन्होंने नागफनी के अनेक जो है प्रकार के पौधों को देखा, मतलब एकत्र किया। तो कहने मतलब है नागफनी कहाँ पाया जाएगा? तो मरुस्थल की विशेषता है, वो उसका अपना आवास है। ठीक है, तो इस चीज को हमें यहाँ पे समझने की जरूरत है। आगे यहाँ लिखा हुआ है कि अंत में वह पुरी गए। पुरी मतलब कहाँ? उड़ीसा। और उन्होंने जो है समुद्र तट की सैर की और वहाँ जो है कैजूराइन के वृक्ष की कतार देखी। अब देखो, जो मैंग्रोव वन होते हैं उसे कैजूराइन भी कहते हैं, तो ये भी आप नोट कर लीजिएगा। मैंग्रोव वन को गरान भी कहते हैं, गरान वन कहते हैं और इसी को कैजूराइन वन भी कहा जाता है। तो आप देखोगे तटों के किनारे किनारे कैजूराइन वन पाए जाते हैं, इसे हम मैंग्रोव वन कहते हैं। तो ये उड़ीसा के तटों के किनारे समुद्र के पाए गए हैं। तो कहने का मतलब है कि भारत का भ्रमण करने के दौरान इन इस चैप्टर में, मतलब इस पैराग्राफ में ये बताया गया है कि भारत का भ्रमण करने के दौरान एक तरफ ऋषिकेश हिमालय के क्षेत्र में, एक तरफ मैदानों में, एक तरफ मरुस्थल में और एक तरफ तटीय क्षेत्रों में हर जगह पौधों की अपनी अपनी विशेषताएं हैं और वो अपना अलग-अलग आवास है और उनकी अलग-अलग वैरायटी, अलग-अलग विविधता वहाँ पाई जाती है। तो कहने का अर्थ यह है कि जैसे जैसे जलवायु बदलती है, जैसे जैसे आपका जो है क्लाइमेट बदलता है, मौसम बदलते हैं, वैसे ही जीव जंतुओं और जो है पेड़ पौधों की अलग-अलग वैरायटियाँ हमारे जो है पृथ्वी पर अलग-अलग स्थानों पर पाई जाती है। ये उसी के बारे में बताया गया है। तो आपको इस चैप्टर में दो तीन बातें नोट करना है। इस मतलब इस पैराग्राफ में जो आपका ओक, चीड़, देवदार जो मैंने बताया है इसको, और जो है मैंग्रोव वन को क्या कहते हैं, तो कैजूराइन वन कहते हैं, वृक्ष कहते हैं, इसको आपको नोट कर लेना है। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं। लिखा है आगे, उन्होंने, उन्होंने यह जानने की कोशिश की क्या पृथ्वी पर कोई ऐसा भी स्थान है जहां कोई भी जीव नहीं पाया जाता है। तो बूझू ने अपने किताब, अपने घर के आसपास के स्थानों का ध्यान दिया। घर के अंदर उसने अलमारी और दरवाजों को देखा। उसने सोचा कि इसमें कोई सजीव, उसमें सजीव नहीं होगा। मतलब कहने का है कि क्या दरवाजों और अलमारियों में भी कोई जीव पाया जाता है? तो हाँ, पाया जाता है। क्यों? क्योंकि वही उसका आस, आवास है। कैसे? जैसे मकड़ी, जैसे आपका दीमक। तो मकड़ी दीमक क्या है? वो अलमारी और दरवाजों में जो लकड़ी का छेद होता है वो उनका ही आवास है, वही वो घर बना के रहते हैं, तो वो उनका वो पार्टिकुलर आवास माना जाएगा। आगे लिखा हुआ है जो है, यहाँ लिखा है, पहली ने दूर दूर तक के विषयों में, स्थानों के विषय में पढ़ना और सोचना प्रारंभ किया। उसे पता चला कि लोगों ने तो ज्वालामुखी के मुख में भी सूक्ष्म जीवों को खोज निकाला है। तो ज्वालामुखी के जो, जहाँ ज्वालामुखी आती है वहाँ भी कई सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जीव जंतुओं के अपने आवास होते हैं। यहाँ लिखा हुआ है, जो है सजीव और उनका प्रवेश, सजीव और उनका प्रवेश कैसे? तो लिखा है कि पहेली और बूझो के मस्तिष्क में एक और विचार आया, जिन स्थानों की उन्होंने सैर की है वहाँ जिस प्रकार के जीव पाए गए हैं, मरुस्थल में ऊंट है। अब पहले तो पौधों के बारे में बताया गया, अब इस पैराग्राफ में जानवरों के बारे में बताया जा रहा है। तो मरुस्थल में ऊंट पाया गया, पर्वत पर बकरी पाई जाती है और याक पाए जाते हैं। आपको पता होगा याक के बड़े बड़े बाल होते हैं। तो याक कहाँ पाए जाते हैं? पर्वतों पर। तो आप देख सकते हैं जैसे जैसे हम जो है स्थान चेंज करते हैं वैसे अलग अलग जीव भी पाए जाते हैं और पौधे भी अलग पाए जाते हैं। उसी के बारे में यहाँ बताया गया है। पुरी के समुद्र तट पर केकड़े और अनेक प्रकार की मछलियाँ उन्हें मछुआरे पकड़ते पकड़ रहे थे। साथ ही चींटियां जैसे अनेक प्रकार के जीव इन सभी स्थानों पर उपस्थित थे। तो चींटी हर जगह पर उपस्थित थी। इन क्षेत्रों में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के पौधों और क्षेत्रों के पौधों की प्रजातियों में भिन्न थे। मतलब कहने का मतलब है पेड़ पौधे और जीव जंतु हर जगह पे क्या है, भिन्न होते, क्योंकि हर जगह का क्लाइमेट अलग अलग होता है। यहाँ क्रियाकलाप दिया गया है, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट है वही मैं बता दे रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। यहाँ आगे आते हैं आवास और अनुकूलन क्या है। तो आवास और अनुकूलन का मतलब यह है किसी भी जीव के लिए अपना एक आवास होता है और वही उसका अनुकूलन होता है, उसी अनुकूल परिवेश में वो रह सकता है। अगर उसके स्थान से उसको अगर चेंज हटाया गया, उसके स्थान को चेंज किया गया, तो वो जीव जो है या तो नष्ट हो जाएगा या तो उसका डेवलपमेंट रुक जाएगा। तो यहाँ लिखा हुआ है जो है आप जो है यहाँ लिखा है पौधों और जंतुओं से आपको क्या मिला, क्या आपको अनेक प्रकार के जीव सजीव मिले। आगे बताया गया है मरुस्थल के बारे में। और यहाँ पे देखें ऊंट और उनका प्रवेश। आप देख सकते हैं ऊंट को अगर हम मैदानी क्षेत्र में लाते हैं तो ये वहाँ नहीं रह पाएंगे। तो ऊंट का आवास कहाँ है? मरुस्थल में है और वही उनका अनुकूलन होगा, ठीक है। यहाँ लिखा हुआ है कि इन क्षेत्रों इन क्षेत्रों में किस प्रकार का प्रवेश है। समुद्र में जंतु और पौधे लवणीय जल, खारे जल में रहते तथा श्वसन के लिए जल में विलय वायु का उपयोग करते हैं। तो जो नमकीन जल होता है उसमें जल में वायु घुली होती है और उसी को ऑक्सीजन के रूप में जो है मछलियां और समुद्री जीव ग्रहण करते हैं। यहाँ आगे लिखा है मरुस्थल में जल बहुत कम मात्रा में उपलब्ध होता है, ठीक है। मरुस्थल में दिन बहुत गर्म और रात बहुत ठंडा होता है। मरुस्थल में पाए जाने वाले पौधे और जंतु भूमि पर रहते और श्वसन के लिए आसपास की वायु का उपयोग करते हैं। तो यही मरुस्थल में जो जीव जात पाए जाते हैं वही उनका अनुकूलन है और वही उनका आवास होता है। समुद्र और मरुस्थल भिन्न प्रकार के परिवेश हैं। जाहिर सी बात है समुद्र अलग आवास उपलब्ध है और मरुस्थल अलग है, ठीक है।
भिन्न प्रकार के परिवेश हैं और हम इन दोनों क्षेत्रों में बिल्कुल भिन्न प्रकार के पौधे और जंतु देखते हैं। ऐसा मतलब ऐसा क्यों? क्या ऐसा नहीं है कि आइए दो भिन्न भिन्न परिवेश के मरु जो है मरुस्थल और समुद्र से दो जंतुओं ऊँट और मछली का पर्यवेक्षण करते हैं। ऊँट की शारीरिक संरचना उसे मरुस्थलीय पर, पर, जो है परिस्थितियों में रहने योग्य बनाती है। ऊँट के पैर लंबे होते हैं जिससे उनका शरीर रेत की गर्मी से दूर रहता है। ठीक है, क्योंकि उनके शरीर को गर्मी ज़्यादा नहीं पड़ती क्योंकि उनके पैर क्या होते हैं, लंबे होते हैं। उनमें मूत्रोत्सर्जन की मात्रा बहुत कम होती है, मतलब वो बाथरूम बहुत कम करते हैं तथा मल सूक्ष्म होता है उनका, उन्हें पसीना भी नहीं आता। पसीना नहीं आता इसका मतलब है कि वहाँ पानी उनके शरीर में कम नहीं होता क्योंकि वही उनका अनुकूलन है। ठीक है, क्योंकि शरीर से जल का ह्रास बहुत कम होता है, इसलिए जल के बिना भी वे अनेक दिनों तक रह सकते हैं। तो याद रखना, पसीना उनको कम होता है, किसको? ऊँटों को। तो जब पसीना ऊँटों को कम होगा तो उनके लिए वही अनुकूलन हो गया और उनके शरीर में पानी की मात्रा कम नहीं होगी कभी, और इसीलिए वो हमेशा रहते। क्यों, क्यों ऐसा? क्योंकि प्रकृति ने उनको ऐसा अनुकूलन इसलिए वहाँ बनाया क्योंकि ऊँट कम पानी पीता, क्योंकि पानी कम पीता है, क्यों? क्योंकि वहाँ पानी होता ही नहीं है। तो इसीलिए प्रकृति ने उनके लिए वो अनुकूलन मरुस्थल बना दिया है, इसीलिए वो जो है बाथरूम भी कम करते हैं और जो है इसके साथ साथ उनको पसीना भी नहीं आता, जिससे उनका हरास शरीर में कम होता है। ठीक है, तो ये बहुत रोचक जानकारी है, इसको अच्छे से समझ लीजिएगा। दूसरा है आपका मछली। आइए विभिन्न प्रकार की मछलियों को देखें। ठीक है, तो एक बार मछली को आप देख सकते हैं, अलग अलग रंग बिरंगी मछलियां होती हैं। लिखा है कि इतने अधिक किस्म की मछलियों में क्या आपको इनकी आकृति में कुछ समानताएं दिखाई देती हैं? इन सभी का शरीर का धारा रेखीय होता है, वो धारा रेखीय होता है जिसकी चर्चा अध्याय आठ में हम कर चुके हैं। उनकी यह आकृति उन्हें जल के अंदर विचरण करने में सहायता करती है। ठीक है, मछलियों का शरीर चिकने सलकों से ढका होता है। ये सल्क मछली को सुरक्षा तो प्रदान करते ही हैं, साथ में जल में सुगम गति करने में भी सहायता करते हैं। तो मछलियों को जो है समुद्र में रहने के लिए अनुकूल बनाते हैं। ठीक है, आगे लिखा हुआ है पंख और पूंछ चपटी होती है और उन्हें जल के अंदर दिशा परिवर-, परिवर्तन और संतुलन बनाए रखने में सहायता करते हैं। मछली के गिल होते हैं जो उन्हें जल में श्वास लेने में सहायता करते हैं, जिसे हम फेफड़ा कहते हैं। हम देखते हैं कि मछली की संरचनाएं उसे जल में रहने योग्य बनाती हैं। अब मछली को अगर हम, याद रखना, अगर हम जल से निकाल दें और अगर हम उसको ऊपर लाएंगे तो मर जाएगी। क्यों? क्योंकि उसका आवास बदल गया और उसका अनुकूलन बदल गया। वो मछली जो है पानी में ज़्यादा अनुकूलित रह सकती है, लेकिन जैसे बाहर निकालेंगे उसका अनुकूलन खत्म हो जाएगा और वो मछली का हो जाएगी मर जाएगी, ठीक है। तथा ऊंट की संरचनाएं और उसे मछली मरुस्थल में रहने की में सहायता करती है। तो मछली को जल में रहने के लिए और ऊंट को जो है मरुस्थल में रहने के लिए ऐसी जो है सिचुएशन वहाँ पैदा है, ऐसी सिचुएशन वहाँ बनी होती है जिस कारण से वो वहाँ पर रह सकते हैं। अब मछली को अगर हम उसके आवास से अलग कर दें तो वो मर जाएगी, ऊंट को उसके आवास से अगर अलग कर देंगे तो ऊंट भी जो है धीरे धीरे मर जाएगा, ठीक है, क्योंकि उसका आवास, उसका अनुकूलन उसको नहीं मिलेगा, ठीक है। यहाँ लिखा है हमारे पृथ्वी पर पाए जाने वाले असंख्य प्रकार के जंतुओं में से केवल दो, दो उदाहरण लिए हम। हम देखते हैं कि सजीवों की इन सभी किस्मों में ऐसी कुछ विशिष्ट संरचनाएं होती हैं जो उन्हें अपने परिवेश में रहने योग्य बनाती हैं, जिसमें वह प्रायः पाए जाते हैं। जिन विशिष्ट संरचनाओं और स्वभाव की उपस्थिति किसी पौधे और जंतु को उसके परिवेश में रहने योग्य बनाती है उसे हम अनुकूलन कहते हैं। तो आप अपने घर में जैसे रहते हैं तो आप अपने घर में जितना अनुकूल तरीके से रह सकते हैं वैसा दूसरों घर में नहीं रह सकते हैं। तो आपका वो आवास है, वो आपका विशिष्ट स्थान है जहां आप कंफर्टेबल रहते हैं। तो वही चीज़ जीव जंतुओं के लिए भी लागू होता है। यहाँ लिखा है विभिन्न जंतु भिन्न परिवेश के प्रति अलग रूप से अनुकूलित हो सकते हैं। किसी सजीव का वह स्थान जिसमें वह रहता है उसे उसका आवास कहलाता है, ठीक है। तो जो सजीव जहां रहेगा वही उसका आवास कहलाएगा। आवास अगर बदल जाएगा तो उसका अनुकूलन बदल जाएगा और वह जीव मर जाएगा, ठीक है। अपने भोजन, वायु, शरण स्थल और अन्य आवश्यकताओं के लिए जीव अपने आवास पर निर्भर रहता है। तो आवास से उसे क्या मिलता है? भोजन मिलता है, वायु मिलती है, शरण स्थल मिलता है और अन्य आवश्यकताएं उसी आवास से पूरी होती हैं। आवास का अर्थ वास स्थान, एक घर। विभिन्न प्रकार के पौधे जंतु एक ही आवास में संयुक्त रूप से रह सकते हैं, ऐसा भी होता है। जैसे जंगल में यहाँ लिखा हुआ है स्थल, जमीन पर पाए जाने वाले पौधों और जंतुओं के आवास को स्थलीय आवास कहते हैं। एकदम बिल्कुल आपको पता है। उदाहरण के रूप में जैसे वन, घास के मैदान, मरुस्थल, तटीय और पर्वतीय क्षेत्र स्थलीय आवास के प्रमुख उदाहरण हैं। तो आप समझ सकते हैं कि अगर स्थलीय आवास है तो हर आवास में जीव अलग अलग पाए जाएंगे। जैसे जो वन में पाए जाते हैं वो घास में नहीं पाए जाएंगे, जो मरुस्थल पाए जाते हैं वो अन्य क्षेत्रों में नहीं पाए जाएंगे, जो पर्वतीय क्षेत्र पाए जाते हैं वो अन्य स्थान पर नहीं पाए जाएंगे। ये सब स्थलीय आवास के क्या माने जाते हैं? उदाहरण माने जाते हैं। दूसरा है जलाशय, दलदल, झील, नदियां और समुद्र, जहां पौधे और जंतु जल में रहते हैं उन्हें हम जलीय आवास कहते हैं। विभिन्न विश्व के विभिन्न भागों में पाए जाने वाले वनों, घास के मैदानों, मरुस्थलों, तटीय और पर्वतीय क्षेत्रों में भी बहुत विषमताएं हैं। यह सभी जलीय जीवों के लिए, आवासों के लिए भी सत्य है, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि जैसे वन हो गया, घास के मैदान हो गया, मरुस्थल, तटीय मैदान, पर्वत हो गया, ये सब अलग अलग विषमताओं से घिरे हुए हैं और यहाँ जीव भी और पौधे भी अलग अलग पाए जाते हैं। लिखा है किसी भी आवास पाए जाने वाले सभी जीव जैसे पौधे और जंतु उनके जैविक घटक होते हैं, ठीक है। तो याद रखना, किसी भी आवास में जो सजीव होते हैं उन्हें हम जैविक घटक कहते हैं, जिसमें पौधे और जंतु दोनों शामिल होते हैं। चट्टान, मिट्टी, वायु, जल जैसी अनेक निर्जीव वस्तुएँ आवास के अजैविक घटक कहलाते हैं, उन्हें हम अजैव घटक कहते हैं। तो ये बायोटिक हो गया, ये अबायोटिक हो गया। सूर्य का प्रकाश और ऊष्मा भी परिवेश के अजैविक घटक होते हैं। अब आपको समझना कैसे है, जैसे वायु है, जल है, आपका जो है चट्टान है और मिट्टी है, ठीक है। तो ये सब क्या है, तो ये सब हैं आपके कौन से, तो ये सब हैं आपके अजैविक घटक, अर्थात ये निर्जीव हैं। लेकिन अगर ये ना रहें तो क्या पौधे और जंतु रह सकते हैं? नहीं। इसीलिए जैविक और अजैविक घटक के बीच में परस्पर संबंध बना रहता है, बिना एक दूसरे के चल नहीं सकते हैं, ठीक है। कैसे, एग्जाम्पल समझना। अगर चट्टान नहीं रहेगी, मिट्टी नहीं रहेगी तो पौधों का विकास नहीं होगा, और अगर पौधों का विकास नहीं होगा तो वायु उत्पन्न नहीं होगी। अगर जल नहीं रहेगा तो पौधों का विकास नहीं होगा, और जंतु जो है पानी कैसे पिएंगे, और वायु नहीं रहेगी तो जंतु मर जाएंगे। तो दोनों इंपॉर्टेंट है और बिना दोनों के आवास नहीं चल सकता है, पर्यावरण नहीं चल सकता है, पारितंत्र नहीं चल सकता है। इसीलिए जो है इन दोनों का रहना बहुत जरूरी है। अगर ये नहीं रहेंगे तो समझ लीजिए कि आपका पर्यावरण नष्ट हो जाएगा, ठीक है। हम लोग आगे बढ़ते हैं। हम जानते हैं कि कुछ पौधे बीजों से उगते हैं। आइए बीज के अंकुरण से नए पौधों के बनने की प्रक्रिया में कुछ अजैविक जो है कारकों की भूमिका का अध्ययन करें। अगर एक मतलब कहने का मतलब है कि अगर एक पौधा बीज से बनता है तो बीज से अंकुरण कैसे होता है, जब तक अजैविक तत्व कारक नहीं होंगे तब तक ऐसा नहीं हो सकता है। यही क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था कि एक बीज से अंकुरण निकलने के लिए क्या-क्या चीजें आवश्यक हैं। तो आओ देखते हैं क्या-क्या चीजें आवश्यक हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है क्रियाकलाप में देखते हैं, लिखा है कि इस प्रक्रिया में मूंग के बीज से अंकुरण निकल जाता है। कैसे? अर्थात वह अंकुरित हो जा हो गए हैं या बीज से एक नए पौधे का आरंभ होता है। मूंग के कुछ सूखे बीज को एकत्र कीजिए, कुछ बीजों के एक ढेर को अलग रख दें और शेष को एक दिन के लिए पानी में भिगोने के लिए रख दें। इसका मतलब है अंकुरण के लिए पानी की आवश्यकता होती है, अर्थात नमी। भीगे हुए बीजों को चार हिस्सों में बांटें, उसमें से एक हिस्से को तीन चार दिन के लिए पूरी तरह से पानी में डुबो कर रखें। सूखे हुए बीजों को और पानी में रखे हुए डूबे हुए बीजों को बिल्कुल न हिलाएं। भीगे हुए बीजों में से एक भाग को धूप वाले कमरे में और दूसरे भाग को अंधेरे कमरे में रखें, ठीक है। जैसा कि, जैसे कि आपका अलमारी जिसमें धूप नहीं जाती है। अंतिम भाग में बहुत ही ठंडे वातावरण में रखें, जैसे कि रेफ्रिजरेटर में या फ्रिज में रख दें। उनके चारों ओर बर्फ लगा दें। इन तीन भागों में पर दिन जल में नम रखें, अधिक जल को निकाल दें। कुछ दिन बाद आप देखें देखेंगे कि क्या सभी पांचों भाग समान रूप से अंकुरित होते हैं, लेकिन नहीं। क्यों नहीं होते हैं? क्योंकि सबका अपना अपना अलग अलग वातावरण। तो लिखा है, क्या प्रकाश से दूर रखे भाग या अत्यधिक ठंडे परिवेश में रखे जाने में अंकुरण की दर में कमी या कोई अंकुरण नहीं देखते हैं? तो बिल्कुल है। तो जहां प्रकाश होगा उसी में बीज निकलेगा। इसका मतलब है कि प्रकाश भी जरूरी है अंकुरण के लिए। तो जल के साथ क्या जरूरी है? प्रकाश भी। क्या आपने पाया कि वायु, जल, प्रकाश तथा ऊष्मा जैसे अजैव घटक सजीवों के लिए अत्यंत आवश्यक हैं? तो अगर ये सब ना होते तो जो है जीव का विकास होगा ही नहीं। तो इसी को समझाने का यहाँ प्रयास किया गया है। लिखा है वास्तव में ये अजैव कारक सभी सजीवों के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। तो चाहे वो निर्जीव हो चाहे सजीव हो, दोनों जब तक आपस में काम नहीं करेंगे तब तक जो है पर्यावरण का विकास नहीं हो सकता है। ठीक है, यहाँ लिखा है हम देखते हैं कि सजीव बहुत ठंडे और बहुत ऊष्मा परिवेश में भी पाए जाते हैं, क्या ऐसा नहीं है? ठीक है, इसका मतलब कहने का है कि बहुत सारे जीव होते हैं जो ठंडे प्रदेशों में भी पाए जाते हैं, वो उनकी अपनी विशेषता है, वो उनका अपना अनुकूलन है, इसीलिए वहाँ वो पाए जाते हैं। अनुकूलन अल्पकाल में नहीं होता, हजारों वर्षों की अवधि में किसी क्षेत्र के अजैव घटकों में परिवर्तन आते हैं। वह जंतु जो इन परिवर्तनों के प्रति अपने आप को नहीं ढाल पाते मर जाते हैं, केवल वह जीव ही जीवित रहते हैं जो अपने आप को बदलते परिवेश के अनुसार अनुकूलित कर लेते हैं। जंतु विभिन्न अजैविक घटकों के लिए विभिन्न विधियों से अपने आप को अनुकूलित कर लेते हैं। इसका परिणाम भिन्न आवासों में जीवों की विविधता का होना है। आइए कुछ आवासों, उनके अजैव घटकों और उनमें पाए जाने वाले विभिन्न जीवों का अनुकूलन का अध्ययन करें। तो हम लोग अब जो है कुछ अलग अलग परिवेशों, कुछ आवास का हम लोग अध्ययन करेंगे कि वहाँ जीव कैसे पाए जाते हैं। अब हम विभिन्न आवासों की यात्रा में कुछ स्थलीय आवास को देखेंगे। उसमें सबसे पहले हम मरुस्थल को देखेंगे। पहले आप लोग एक बार मरुस्थल का अवलोकन करो। मरुस्थल में देखोगे चारों तरफ जो है बालू पाई जाती है, ऊंचे ऊंचे टीले पाए गए हैं, आप देख सकते हैं इसमें, और कहीं कहीं छोटे छोटे पौधे पाए जाते हैं। पौधों की ऊंचाई बहुत ऊंची नहीं पाई जाती। क्यों? क्योंकि यहाँ पर याद रखना मिट्टी में नमी नहीं होती है। लेकिन यहाँ के जो पौधे होते हैं वो लंबे तो कम होते हैं, लेकिन यहाँ की विशेषता क्या है, एक मैं पहले बता देता हूँ। यहाँ के पौधों की जड़ें बहुत गहराई में पाई जाती हैं, वो पानी की खोज में काफ़ी गहरी हो जाती हैं।
लिखा है, मरुस्थल के अजैविक अजैव घटकों और ऊंट के अनुकूलन के विषय में हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं। मरुस्थल में पाए जाने वाले अन्य जंतुओं और पौधों में क्या होता है, क्या उसमें भी किसी प्रकार के अनुकूलन होते हैं? तो बिल्कुल होते हैं। लिखा हुआ है आगे, आप ये देख सकते हैं मरुस्थल में पहले जो है बिल में मरुस्थलीय जंतु, तो क्योंकि यहाँ गर्मी ज़्यादा पड़ती है ऊपर, इसीलिए नमी अंदर होती है, तो यहाँ की जो जीव पाए जाते हैं वो होल बना करके बिल बना कर रहते हैं, चाहे वो आपका चूहा हो और चाहे आपका सांप हो, ये सब बिल में रहते हैं क्योंकि यहाँ पे नमी थोड़ा ज़्यादा रहती है, इसी लोग यहाँ पर जो है बिल बना के जंतु रहते हैं। क्यों रहते हैं? क्योंकि यहाँ ऊपर गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है और रात को ठंडा भी बहुत ज़्यादा पड़ता है, जो कि सह नहीं सकते हैं, तो न ज़्यादा गर्मी सह सकते हैं, ज़्यादा ठंडी सह सकते हैं, इसलिए यहाँ पे होल बना करके जंतु रहते हैं, यह उसका अनुकूलन है। लिखा है मरुस्थल में रहने वाले चूहे और सांप के ऊंट की भांति लंबे पैर नहीं होते हैं, ठीक है, उनके लंबे पैर नहीं होते हैं। दिन की तेज गर्मी से बचने के लिए वह भूमि के अंदर गहरे बिलों में रहते हैं, अभी मैंने आपको बताया। रात के समय जब तापमान में कमी आती है तो ये जंतु बाहर निकलते, तब ये बाहर निकलेंगे, लेकिन जब बहुत ठंडी पड़ेगी तब भी ये अंदर चले जाएंगे। आप यहाँ देख सकते हैं नागफनी का पेड़ है और नागफनी का पेड़ आप यहाँ देखिए कहीं कहीं पाए जाएंगे, तो इनकी ये उनकी ऊंचाई बहुत ज़्यादा नहीं पाई जाएगी और ये दूर दूर पाए जाते हैं क्योंकि यहाँ नमी बहुत कम होती है, लेकिन इनकी जड़ें बहुत गहराई तक पाई जाती हैं। आगे तो पहले इसमें क्या बताया गया जंतु के बारे में, अब पौधों के बारे में बताया जा रहा है। तो लिखा है मरुस्थल में उगने वाले कुछ अन्य सामान्य पौधों को जो है इसमें दर्शाया गया है। इन पौधे मरुस्थल के किस प्रकार अनुकूलन रहते हैं उसी के बारे में यहाँ बताया जा रहा है। लिखा है गमले में लगा एक कैक्टस और पत्तियों वाला एक पौधा कक्षा में लाएं, मतलब क्लास में लाके बच्चों को बताना था। पौधों दोनों पौधों के कुछ भाग को पॉलिथीन थैली से ढककर उसी प्रकार बांधिए जिस प्रकार आपने जो है पिछली कक्षा में बताया गया था वाष्पोत्सर्जन के बारे में। गमले में लगे पौधों को धूप में रख दीजिए तथा कुछ कुछ जो है दिन के बाद उनका परीक्षण कीजिए। तो आप क्या देखते हैं, क्या आप दोनों पॉलिथीन थैलियों में एकत्रित जल की मात्रा में कोई अंतर पाते हैं? बिल्कुल अंतर मिलेगा, दोनों में अलग अलग अंतर रहेगा। तो लिखा है मरुस्थलीय पौधे वाष्पोत्सर्जन द्वारा जल की बहुत कम मात्रा निष्कासित करते हैं। तो जैसे जंतु में पसीना नहीं होता है, ऊंट में मैंने अभी बताया था, वैसे वाष्पोत्सर्जन की दर वहाँ क्या होती है, कम होती है, क्योंकि वहाँ की जो पत्ती होती है वो गूदेदार होती है, उनमें पत में कांटे लगे होते हैं। लिखा है और पत्ती छोटी होती है, जैसे बबूल, बेर, इनकी पत्ती क्या होती है, छोटी होती है। तो मरुस्थलीय पौधों में पत्तियां या तो पत्तियां या तो अनुपस्थित होती हैं या बहुत छोटी होती हैं। तो जब पत्ती छोटी होगी तो वाष्पोत्सर्जन की दर क्या हो जाएगी, अपने आप कम हो जाएगी। कुछ पौधों में पत्तियां कांटों सूल का रूप ले लेती हैं, इससे पत्तियों से होने वाले वाष्पोत्सर्जन में होने वाले जल ह्रास में कमी आती है। नागफनी में पत्ती जैसी जिस संरचना को आप देखते हैं वह वास्तव में इसका तना है। तो याद रखना, वो तना होता है नागफनी का, ठीक है। इन पौधों में प्रकाश संश्लेषण सामान्यतः तने में ही होता है। तना एक, अभी आप पूछा जाए आपसे नागफनी में प्रकाश संश्लेषण कहाँ होता है, तो आप क्या बताओगे? तने में होता है। तना एक मोटी मोटी परत से ढका होता है जिससे पौधों को जल संरक्षण में सहायता मिलती है। अधिकतर मरुस्थलीय पौधों की जड़ें जो है जल अवशोषण के लिए मिट्टी में बहुत गहराई तक पाई जाती है। मैंने आपसे बता दिया, तो ये बात याद रखना, जो मरुस्थलीय पौधे होते हैं उनकी ऊंचाई तो कम होती है, लेकिन उनकी जड़ें मिट्टी जल की खोज में काफी गहराई तक पाई जाती हैं। यह इस अपनी अलग विशेषता है, इसको अच्छे से याद रखना, ठीक है। अब हम लोग अवलोकन करेंगे पर्वतीय क्षेत्रों का। तो पर्वतीय क्षेत्रों पर शंकुधारी वन पाए जाते हैं, आप ये देख सकते हैं, ये सब शंकुधारी वन पाए जाते हैं। लिखा है ये आवास क्षेत्र सामान्यतः बहुत ठंडे होते हैं और इसमें तेज हवा चलती है। कुछ क्षेत्रों में शीतकाल में हिमपात भी होता है। हिमपात मतलब बर्फ गिरती है। तो पर्वतीय क्षेत्रों में पौधे और जंतुओं की अनेक प्रजातियां पाई जाती हैं, जिसको जो है आगे हम लोग देखेंगे। लिखा है यदि आप पर्वतीय क्षेत्र में रहते हैं अथवा वहां घूमने गए हैं तो आपने ऐसे अनेक वृक्ष देखे होंगे, परंतु क्या आपने ऐसे वृक्षों को अन्य क्षेत्रों में भी देखा है? नहीं देखा है। क्यों? क्योंकि वो उसका अनुकूलन नहीं होता है, ठीक है। आगे लिखा है यह वृक्ष अपने आवास में विद्यमान परिस्थितियों में रहने के लिए किस प्रकार अनुकूलित हैं ये वृक्ष, ठीक है। यहाँ आप जानवर के बारे में देखिए, अभी सबके बारे में यहाँ बताया जाएगा, ठीक है। तो ये वृक्ष सामान्यतः शंकुधारी होते हैं, जिसे हम शंकुआकार कहते हैं। ये शंकुधारी होते हैं, तो ऐसे होते हैं, ठीक है, कि बर्फ गिरे तो बर्फ नीचे की ओर गिर जाती है तथा इनकी शाखाएं तिरछी होती हैं, जिनमें ये कुछ वृक्षों की पत्तियां सुई के आकार की होती हैं। इससे वर्षा का जल और हिम सरलता से नीचे की ओर खिसक जाता है। अगर ऐसे रहेगा तो वर्षा का जल और बर्फ नीचे की ओर खिसक जाएगी, इसलिए पौधे वहां शंकु आकार के पाए जाते हैं। पर्वतों पर इन वृक्षों के से अधिक भिन्न आकृति और आकार वाले वृक्ष भी मिलते हैं। पर्वत पर जीवित रहने के लिए इसमें कुछ अन्य प्रकार के अनुकूलन हो सकते हैं, तो उनके लिए वही अनुकूलन है, वही वहां रहते हैं। पर्वतीय क्षेत्र में पाए जाने वाले जंतु भी वहां की परिस्थितियों के लिए अनुकूलित होते हैं। उनकी मोटी त्वचा, याद रखना जितने भी पर्वतीय जीव होते हैं उनकी त्वचा मोटी होती है, क्यों? जिससे उनको ठंडी ना लगे, ठीक है। फर ठंड से उनका बचाव करती हैं। उदाहरण शरीर को गर्म रखने के लिए याक का शरीर लंबे बालों से ढका होता है। याक है और इसका शरीर लंबे बालों से ढका होता है और मोटी चमड़ी होती है जिससे उनको ठंड नहीं लगती है।
पहाड़ी तेंदुआ के शरीर पर फर होते हैं, ये देखिए बड़े बड़े बाल होते हैं, या बर्फ पर चलते समय उनके पैरों को ठंडे से बचाते हैं, ठीक है। ये बाल पहाड़ी बकरी के मजबूत खुर उसे ढाल कर ढालदार चट्टानों पर चढ़ने के लिए अनुकूलित बनाते हैं। तो जो पहाड़ी बकरियां होती हैं वो पहाड़ पर कहीं चढ़ सकती हैं, क्यों? क्योंकि उनके खुर बहुत मजबूत होते हैं, तो कितना भी ढाल क्यों ना पहाड़ों का हो वो आराम से चढ़ करके वहां पर जा करके घास को खा लेती हैं। जैसे जैसे हम पर्वतीय क्षेत्रों में ऊपर चढ़ते हैं परिवेश का स्वरूप बदलता जाता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर ऊंचाई के अनुसार ठंड होने लगती है और बर्फ वहाँ ज़्यादा हो जाएगी और हमें विभिन्न ऊंचाइयों पर पाए जाने वाले जीवों के अनुकूलन में विविधता दिखाई देती है, ठीक है। तो जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे वैसे वैसे हमें जो है अनुकूलन दिखाई देगा। तो चाहे आपका वहाँ बकरी हो या देख सकते हैं बकरी है बिल्कुल सफ़ेद कलर की है और ये जो है पहाड़ों पर कहीं चढ़ सकती है क्योंकि इसके खुर बहुत मजबूत होते हैं। तो तीन जानवरों के बारे में बताया गया है, तीनों कहाँ पाए जाते हैं? तो ये पर्वतीय क्षेत्र में पाए जाते हैं। तो पर्वतीय क्षेत्रों में पौधों के बारे में बताया गया है और जंतुओं के बारे में भी। तो अलग अलग हम परिवेश के बारे में पढ़ रहे हैं, तो आपको ये चीज़ जो है अच्छे से जानने की ज़रूरत है। अब इतनी इंपॉर्टेंट बातें अगर क्लास सिक्स के NCERT में दी गई हैं तो क्लास में और कुछ अच्छा बताया गया होगा, आठ ही क्लास में कुछ और अच्छा बताया गया होगा। तो हमें ऐसी चीज़ों को ध्यान से समझने की ज़रूरत है। हम लोग आगे बढ़ते हैं, घास स्थल के बारे में देख लेते हैं। घास स्थल भी एक आवास है। तो शेर वन में अथवा घास स्थल में रहता है तथा एक ऐसा शक्तिशाली जंतु है जो हिरण जैसे जंतुओं का शिकार कर उन्हें मारकर खा जाता है। यह मटमैले हल्के भूरे रंग का होता है। एक शेर और और एक हिरण को चित्र आगे बताया गया है। इन दोनों जंतुओं की आंखें उनके चेहरे पर किस प्रकार स्थित हैं, क्या वह चेहरे के सामने हैं अथवा पार्श्व में है। शेर के अगले पैर के नख जो लंबे होते हैं उन्हें वह पादांगुलियों के अंदर खींचकर छिपा सकता है। मतलब कि शेर जो है अपने नाखून को छिपा भी सकता है और जब शिकार करना होता है तब वो निकालता है, तो उसका अनुकूलन हो गया। क्या शेर की यह संरचनाएं उसके जीवन यापन में सहायता करती हैं? बिल्कुल, शिकार करने में उसे मदद करती हैं। उसका मटमैला हल्का भूरा रंग शिकार के दौरान उसे घास के सूखे मैदानों में छिपाए रखता है। तो याद रखना, जो शेर होता है उसका भूरा रंग क्या करता है, वो उसके लिए जो है घास में उसको छुपा के रखता है, जिससे वो शिकार को आसानी से कर सके। अब आप समझ सकते हैं कि छोटी छोटी बातों को यहाँ बताया गया है शिकार करने के। आप देख सकते हैं जैसे घास है वैसे ही आपका देखो शेर का है, अब एक तरफ हिरन को दिखाया गया है। तो इसका मतलब यह है कि दोनों जंतु जो है एक दूसरे के अपोजिट हैं। जैसे ये जो है हिरन इसको तो नहीं खा सकता है, लेकिन शेर इसको खा सकता है। और अगर ये नहीं रहेगा तो ये मर जाएंगे, और अगर यहाँ पेड़ पौधे नहीं रहेंगे तो ये मर जाएगा, ठीक है। तो सब एक दूसरे पर निर्भर हैं।
हिरण की तेज गति उसे शिकारी से दूर भागने में सहायता करती है। तो प्रकृति ने इसको बचाने रख, बचाए रखने के लिए इसकी गति को क्या किया है, बढ़ा दिया है। शेर, हिरण तथा अन्य जंतुओं, पेड़ और पौधों में और भी बहुत सी विशेषताएँ, संरचनाएँ होती है जो उन्हें उनके आवास में जीवित रखने के योग्य बनाती हैं। तो बहुत सारे जीव होते हैं जैसे गिरगिट। गिरगिट अपना रंग क्यों बदल देता है? तो क्योंकि उसको लगता है कि इस हमें खतरा उत्पन्न होने वाला होता है तो उसी रंग को कर लेता है। अगर वो पेड़ पे बैठा है तो हरे रंग का हो जाएगा, अगर वो चट्टान पे है तो रेड कलर का हो जाएगा। क्यों? अपने आप को उसे बचा के रखना है, क्योंकि आकाश से लेकर के पृथ्वी, जल से लेकर के हर जगह पर शिकारी बैठे हैं शिकार करने के लिए। अब आते हैं समुद्र के बारे में। समुद्र में रहने के लिए मछली के अनुकूलन के विषय में हम चर्चा कर चुके हैं। दूसरे बहुत से समुद्री जंतुओं का शरीर भी धारा रेखीय होता है, जिससे वह जल में सुगमता से चल सकते हैं। ठीक है, क्वेड और ऑक्टोपस जैसे कुछ समुद्री जंतुओं का शरीर आमतौर पर धारा रेखीय नहीं होता। वह समुद्र की गहराई में तलछटी में और अपनी ओर आने वाले शिकार को पकड़ते हैं। जब वो जल में रह चलते हैं तो अपने शरीर को धारा रेखीय बना देते हैं और जल में श्वसन के लिए उसमें गिल क्लोम होते हैं, जिसे हम फेफड़ा कहते हैं। डॉल्फिन और व्हेल जैसे कुछ जंतुओं में गिल नहीं होती हैं, वह सिर पर स्थित नासा द्वार अथवा वात छिद्रों द्वारा श्वास लेते हैं। तो याद रखना, डॉल्फिन और जो है हेल में जो है क्या नहीं पाए जाते हैं, तो गिल नहीं पाए जाते हैं। एक क्वेश्चन अपने आप में ये बन गया, इसको नोट कर लीजिएगा। श्वास लेते हैं, वह जल में लंबे समय तक बिना श्वास लिए रह सकते हैं। वह समय समय पर समुद्री सतह जल से बाहर पर आकर श्वसन छिद्रों से जल बाहर निकालते हैं। ऐसा कई बार आप लोगों ने देखा भी होगा। तो एवं श्वास द्वारा स्वच्छ वायु अंदर भरते हैं। तो क्या आपने कभी दूरदर्शन पर अथवा समुद्री जीव पर चलचित्र में डॉल्फिन की रोचक जो है जानकारी आपने देखा है, क्रियाकलाप आपने देखा होगा। ठीक है, तालाब और झील के बारे में देख लेते हैं। क्या आपने तालाब और झील, नदियों और नालों में पौधों को उगते देखा है? यदि संभव हो तो समीपवर्ती किसी तालाब के भ्रमण पर जाइए, वहाँ दे, वहाँ दिखाई देने वाले कुछ पौधों को बाहर निकाल लीजिए। इन पौधों की पत्तियाँ, तने और जड़ किस प्रकार जो है व्यवस्थित हैं, आप उनका एक अवलोकन कर सकते हैं। तो हर जगह पर अपनी अपनी विशेषताएं आप देख सकते हैं। जैसे कुछ पौधे होते हैं उनकी जड़ें नहीं होती हैं, वो जो है पानी में जड़ें लटकती रहती हैं और उसी से उनको सरल न्यूट्रिशन मिलता रहता है। लेकिन कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिनकी अपनी जड़ें होती हैं और वो मिट्टी में लगे होते नीचे जल में, और तब वो ऊपर बाहर निकलते हैं। तो सबका अपना अनुकूलन है, उसी को यहाँ पर दिखाया गया है। इनमें से कुछ पौधों की जड़ें जलाशय की जो है तलहटी की मिट्टी में स्थित होती हैं। स्थलीय पौधों में जड़ मिट्टी से जल और खनिज पोषणों के अवशोषण का उपयोग कार्य करते हैं। उसी को यहाँ पर बताया गया है कि जल कैसे अवशोषण करते हैं, उसी चीज़ों को यहाँ पे दे दिया गया है। इसको अच्छा आप एक बार पढ़ लीजिएगा, मैंने बाकी चीज़ों को यहाँ पर आपको बता दिया है। ठीक है, यहाँ देख लेते हैं, लिखा है मेढक आमतौर पर तालाब में पाया जाने वाला एक जंतु है या तालाब के जल और स्थल दोनों पर रह सकता है। इसके पश्चपद लंबे और मजबूत होते हैं जो उसे छलांग लगाने में और शिकार पकड़ने में सहायता करते हैं। इसके पश्चपाद में जल जाल युक्त जो है क्या पाया जाता है, उंगलियां पाई जाती है जिसे हम पादाओं गुलियां कहते हैं, जो उन्हें तैरने में सहायता करती हैं। तो याद रखना उसके लिए वही अनुकूलन है जैसा उसको प्रकृति ने बनाया है। तो जीव जंतुओं के बारे में यहाँ ऐसे ही दिया गया है। हमारे आसपास के जीव, अब हम लोग हमारे आसपास के जीव को देखते हैं क्या कह रहा है इसमें। लिखा है कि हमने विभिन्न आवास क्षेत्रों की यात्रा की और अनेक पौधों और जंतुओं की चर्चा की। ठीक है, हमने विभिन्न परिवेश में पाए जाने वाले जंतुओं, पौधों और जंतुओं की सूची बनाई। कल्पना कीजिए कि यदि हम जानना चाहें कि हमारी सूची में सजीव के कौन-कौन से उदाहरण हैं, तो कौन-कौन से उदाहरण हैं उसमें, तो वृक्ष, आरोही लता, विसर्पी लता, छोटे बड़े जंतु, पक्षी, सर्प, कीट, चट्टान, मछली जो है, पत्थर, मिट्टी, जलवायु, सूखी पत्तियां, ये सब क्या हैं, तो इसमें कुछ जीव हैं और कुछ निर्जीव हैं। इसी के बारे में यहाँ बताया गया, जो हम लोगों ने वहाँ चर्चा किया है, ये उसी के बारे में एक रोचक जानकारी यहाँ पे दी गई है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ है बाकी चीज़ें आप इसको पढ़ लीजिएगा, इसमें कुछ ऐसा नहीं है। ठीक है, लिखा है क्या सभी सजीवों को भोजन की आवश्यकता होती है? बिल्कुल होती है, क्योंकि भोजन से ऊर्जा मिलती है। ठीक है, भोजन से क्या मिलती है, तो भोजन से ऊर्जा मिलती है। आगे लिखा है क्या सभी सजीवों को भोजन की आवश्यकता होती है? बिल्कुल होती है, क्योंकि उससे उनको ऊर्जा मिलती है। तो लिखा है सभी जीवों को भोजन की आवश्यकता होती है। भोजन हमारे लिए और विभिन्न जंतुओं के लिए नितांत आवश्यक है। हमने यह भी सीखा कि पौधे प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। जंतु भोजन के लिए पौधों और अन्य जंतुओं पर निर्भर होते हैं। ठीक है, तो पौधे प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, इसीलिए पौधों को उत्पादक कहते हैं। जबकि जो जंतु होते हैं वो अपना भोजन नहीं बना पाते हैं, वो या तो पौधों पर या अन्य जंतुओं पर निर्भर होते, शिकार करके खाते हैं, तो उन्हें हम मांसाहारी या द्वितीयक उपभोक्ता कहते हैं। लिखा है भोजन सजीवों को उनकी वृद्धि के लिए आवश्यक ऊर्जा प्रदान करता है। सजीवों को उनके अंदर होने वाले अन्य जैव प्रक्रमों के लिए भी ऊर्जा आवश्यक होता है। तो यह ऊर्जा अगर नहीं होगा तो शरीर का विकास नहीं हो सकता है। आगे बढ़ते हैं, लिखा है क्या सभी जीवों में वृद्धि परिलक्षित होती है? बिल्कुल होती है। जैसे जैसे कोई बढ़ता है वैसे वैसे उनके शरीर के अंग बढ़ते चले जाते हैं। लिखा है क्या आप चार वर्ष पुराना कुर्ता आपको अभी भी ठीक आता है? नहीं आता है। इसे आप अब और नहीं पहन सकते। क्यों? क्योंकि अब यह जैसे वर्षों में आप लंबे हो गए हैं तो आपको यह आप जो है आभास नहीं होगा, लेकिन वह जो है वृद्धि होगी और वो आपको कपड़ा नहीं आएगा। तो जंतुओं के बच्चे भी वृद्धि कर वयस्क हो जाते हैं। आपने अवश्य देखा होगा कि कुत्ते के पिल्ले वयस्क हो जाते हैं और अंडे से स्फुट होकर के चूजा मुर्गी कहाँ हो जाती है, बाहर आ जाती है। तो एक क्रियाकलाप यहाँ बताया गया है, उसी के बारे में यहाँ दिया गया है। इसको आप एक बार देख लीजिए। जैसे आप देख सकते हैं एक बच्चा जो है धीरे धीरे बड़ा होकर के और जो है जवान बन जाता है, लेकिन उसको ये पता नहीं चलता कि हमारा हाथ बढ़ रहा है, आज हमारा पैर, हम खुद बढ़ रहे हैं, ये आभास नहीं होता है। लेकिन धीरे धीरे समय के साथ जब वो बढ़ जाता है तो उसी चीज़ को वहाँ पर बताया गया है डेवलपमेंट के बारे में। तो आप देख सकते हैं कैसे, ठीक है। तो इस चित्र के माध्यम से आप समझ सकते हैं, ये उसी के बारे में एक यहाँ पे जानकारी दी गई है, इसको पढ़ लीजिएगा, इसमें ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ ये लिखा है, क्या जो है सभी सजीव श्वसन करते हैं? बिल्कुल, श्वसन के बिना वो जीवित नहीं रह सकते हैं। तो वही के बारे में बताया गया है यहाँ पे, इसको एक बार आप पढ़ लीजिएगा, इसमें बाकी ऐसा कुछ नहीं है जो बताया जाए। तो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का यहाँ उपयोग लिखा है कि प्रकाश की उपस्थिति में पौधे जो है वायु की कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग जो है भोजन बनाने के लिए करते हैं और ऑक्सीजन को छोड़ते हैं। तो अब ऑक्सीजन का कच्चा माल किसे कहते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड को कहा जाता है। यह उसी के बारे में यहाँ बताया गया है। यहाँ लिखा है, क्या सभी सजीव उद्दीपन के प्रति अनु अनुक्रिया करते हैं? तो लिखा है, जब आप नंगे पैर टहल रहे हों तथा आपका पैर अचानक ही किसी कांटे अथवा नुकीले वस्तु पर पड़ जाता है तो आप किस प्रकार अनुक्रिया करते हैं? मतलब आप तुरंत पैर हटा लेंगे। जब आप अपने प्रिय व्यंजन को देखते हैं अथवा उसके विषय में सोचते हैं तो क्या अनुभव होता है? आप, आपके मुंह में पानी आ जाता है। तो ये क्या है, एक तरह से उद्दीपन होता है। शरीर के अंदर ऐसी क्रियाएं, हार्मोन्स होते हैं जो तुरंत एक्टिव हो जाते हैं। जैसे अगर कांटे पर हमारा हाथ पर या पैर पड़ जाता है, हम तुरंत हटा लेते हैं। क्यों? क्योंकि वो नुकीला होने से हमें दर्द होता है। हम अच्छा भोजन देखते हैं, तुरंत हम मुंह में पानी आ जाता है। आप अंधेरे स्थान से अचानक तेज धूप में आते हैं तो क्या होता है? आपको कुछ दिखाई नहीं देता है, ठीक है। तो आँख क्या हो जाती है, स्वतः जो है बंद हो जाने लगती है। आपका प्रिय व्यंजन, तेज प्रकाश और कांटा उपरोक्त परिस्थितियों में आपको बाह्य वातावरण में होने वाले परिवर्तन के कुछ उदाहरण हैं। हम इन सभी प्रकार के परिवर्तनों के प्रति अनुक्रिया करते हैं। वातावरण में होने वाले इस परिवर्तन को उद्दीपन कहते हैं, याद रखना। फिर आगे लिखा है, क्या दूसरे जंतुओं में भी उद्दीपन के प्रति अनुक्रिया होती है? खाना देते समय जंतु पशु के व्यवहार को ध्यान से देखिए। जाहिर सी बात होती है, क्यों? जब हम खाना किसी पशु को देते हैं तो देखिएगा, चाहे वो आपका कोई भी पशु क्यों ना हो, जानवर क्यों ना हो, वो तुरंत खाने के प्रति टूट पड़ता है। क्यों? क्योंकि उसको भूख लगी होती है और उसके हिसाब से उसको खाना उतना नहीं मिलता है, तो वो उसका व्यवहार है। लिखा है आगे, क्या वह भोजन देखते ही अचानक अधिक चैतन्य नहीं हो जाते हैं? बिल्कुल हो जाते हैं। जब आप एक चिड़िया की ओर कदम बढ़ाते हैं तो क्या होता है? वो तुरंत उड़ जाती है। जब जंगली जानवरों पर तीव्र प्रकाश डालते हैं तो वे भाग खड़े होते हैं। क्यों? क्योंकि उनको प्रकाश कभी अनुभव नहीं हुआ है, तो प्रकाश से उनको जो है परेशानी होती है। उसी प्रकार से यदि रात में आप रसोई घर में बल्ब उद्दीपन कर रखते हैं, जलाते हैं, तो कॉकरोच अचानक अपने छिप जो है छिपने के स्थान पर भाग जाते हैं। कभी आप ऐसा आप देखिएगा, आप किचन में जाइएगा और देखिएगा वहाँ कॉकरोच हैं तो लाइट बंद रहेगी तो कॉकरोच सब घूमते रहेंगे। जैसे जैसे लाइट ऑन होगी वैसे सब भाग जाते हैं, ठीक है। तो वो उनका अपना क्रिया होती है, वो उनको उसी को उद्दीपन कहते हैं।
क्या पौधे भी उद्दीपन के प्रति अनुकूलित होते हैं? बिल्कुल होते हैं। सुना होगा एक छुई मुई का पेड़ होता है, जैसे उसको छूते हैं उसे वो मुरझा जाती है, ठीक है। तो छुई मुई का पेड़ भी जो है एक उद्दीपन करता है, उसी के बारे में यहाँ बताया गया है। आगे लिखा है यहाँ पे सजीवों में उत्सर्जन। सजीवों में क्या उत्सर्जन होता है? बिल्कुल होता है। सभी सजीव भोजन करते हैं। जीव इस ग्रहण किए हुए भोजन की संपूर्ण मात्रा का उपयोग नहीं करता है। आहार का केवल कुछ ही भाग जीव के शरीर द्वारा उपयोग में आता है। भोजन के बचे हुए शेष भाग का क्या होता है? तो अवशेष के रूप में शरीर से बाहर हो जाते हैं, तो उन्हीं को हम उत्सर्जन कहते हैं। ये बात याद रखना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। क्या सभी सजीव प्रजनन करते हैं? तो बिना प्रजनन किए किसी भी जीव का आगे डेवलपमेंट नहीं हो सकता है, चाहे वो एक मनुष्य हो, चाहे एक पक्षी हो, चाहे एक जानवर हो, ठीक है। तो सब में होता है, किस कोई अंडा देता है तो कोई अंडा नहीं, सीधे बच्चे देते हैं। ये उसी के बारे में यहाँ बताया गया है, ठीक है। लिखा है पौधे भी प्रजनन करते हैं। पौधे भी प्रजनन करते हैं कैसे? परागकण के द्वारा मैंने बताया था। जंतुओं के इस पौधों में भी प्रजनन के विभिन्न तरीके होते हैं। बहुत से पौधे बीजों द्वारा प्रजनन करते हैं, ये देख सकते हैं। पौधे बीज उत्पादित करते हैं, हम उन्हें अंकुरित करके नए पौधे उगा सकते हैं। तो ये भी जो है, तो इसका मतलब है प्रजनन सब करते हैं, लेकिन सबका अपना अपना अलग प्रकार होता है, ठीक है। कुछ पौधे होते हैं जिनके कलम करके लगाया जाता है, जैसे गुलाब का फूल, उसे हम कलम करके लगाते हैं, तो वही उसका जो है प्रजनन की दर हो, मतलब प्रजनन का प्रकार हो गया, ठीक है। आगे लिखा है क्या सभी सजीव गति करते हैं? तो हर जीव गति करता है, ये उसी के बारे में बताया गया है। कोई भी जीव होगा सब गति करेंगे, सबकी गति का अपना तरीका होता है। एक गति होती है, इसमें क्या है मैं वही बता दे रहा हूँ। इसमें एक गति होती है जब वो चलता है, और एक गति होती है खड़ा होने पर। जैसे हम अगर हाथ हिला रहे हैं तो हाथ हिलाना, आँख पुतलियों को जो है हिलाना, या फिर जो है पुष्पों का अपने जगह पे हिलना, वो सब क्या कहलाता है? गति होती है। वो उसी के बारे में यहाँ बताया गया है। और गति किस कारण होती है? वायु के द्वारा और जल के द्वारा जंतुओं में और पौधों में होती है। तो उसी चीज़ को यहाँ पे बताया गया है। बाकी इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि जो आपको हम और बता सकें। बस एक कहानी के रूप में उसको आप एक बार NCERT दे करके पढ़ लेना, बाकी इसमें कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। लिखा है फिर जीव क्या है, ठीक है। तो जीव जो है क्या है, तो लिखा है गेहूं की बोरी में आपका जो है अपना हाथ डालिए, क्या आपको कुछ गर्मी का अनुभव होता है? बिल्कुल। इसका मतलब है कि गेहूं के जो बीज होते हैं उसमें भी गर्मी होती है। क्यों? लिखा है गेहूं की बोरी में कुछ गर्मी उत्पन्न होती है या गर्मी बीजों के श्वसन द्वारा होती है। तो बीज भी श्वसन करते हैं, जिस कारण से वहाँ कार्बन डाइऑक्साइड होती है, वो गर्म होता है। कभी आप गेहूं या किसी भी अनाज के जब उसमें हाथ डालिएगा तो उसमें गर्म महसूस होता है, तो वो श्वसन के द्वारा, क्योंकि बीज जो होते हैं तो बीज भी श्वसन करते हैं, इसी द्वारा ऐसा होता है, ठीक है। तो संभवतः हमारे प्रश्न आखिर जीव हैं क्या का उत्तर देना इतना जो है सरल नहीं हो सकता, परंतु अपने चारों ओर पाए जाने वाले जीवों की विविधता को देखकर अचानक ही मुंह से निकल जाता है कि जीवन सुंदर है। तो कहने का मतलब यह है कि जीवों की हर गतिविधियों के बारे में इस चैप्टर में बताया गया है, इसको अच्छे से आप देख लीजिएगा। यहाँ लिखा है, कुछ शॉर्ट नोट में है, किसी स्थान का प्रवेश जिसमें पौधे, जंतु और अन्य जीव रहते हैं, उनका वो आवास होता है। विभिन्न प्रकार के पौधे और जंतु एक ही आवास में रह सकते हैं, बिल्कुल। पौधों और जीवों के विशिष्ट लक्षण और स्वभाव को उन्हें एक आवास विशेष में रहने के अनुकूल बनाते हैं, उन्हें हम अनुकूलन कहते हैं। ठीक है, आवास अनेक प्रकार के होते हैं, परंतु सामान्यतः उन्हें स्थलीय जमीन पर और जलीय आवास में वर्गीकृत किया जाता है। विभिन्न आवास में सजीवों की विविध प्रजातियां पाई जाती हैं। पौधे, जंतु, सूक्ष्म जीव संयुक्त रूप से जैव घटक होते हैं, ये भी आपको बता दिया। तो अजैविक घटक किसे कहते हैं, जैविक घटक किसे कहते हैं, सब मैंने यहाँ पे बता दिया है। कहीं कोई डाउट होता है कमेंट करके आप पूछ लीजिएगा, उसका जवाब आपको दिया जाएगा। ठीक, ये क्लास सिक्स एनसीईआरटी का दसवां चैप्टर है, गति और दूरियों का मापन। इसमें कुछ चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, वो बताना है। जैसे यहाँ लिखा हुआ है, एक पहले इंट्रोडक्शन पढ़ लेते हैं जिससे हमें चीज़ें समझ में आए कि इसमें किसके बारे में बात की जा रही है। लिखा है, पहली और बूझो की कक्षा के सभी बच्चों के बीच ग्रीष्म अवकाश में भ्रमण किए गए स्थानों के बारे में सामान्य चर्चा हो रही थी। एक बच्चा अपने पैतृक गांव वाले रेलगाड़ी, फिर बस और अंत में बैलगाड़ी का उपयोग करके गया था। एक विद्यार्थी ने वायुयान से यात्रा की थी। एक अन्य विद्यार्थी ने अवकाश के अनेक दिन अपने चाचा की जी की नाव में सैर करके अपनी मछलियों में व्यतीत पकड़ने में व्यतीत किए थे। तो कहने का मतलब यह है कि अलग-अलग स्थानों पे बच्चे गए थे तो अलग-अलग परिवहन से गए थे, तो सबका अपना जो है दूरी होती है, गति होती है, उसी के बारे में यहाँ बताया गया है। लिखा है यातायात की कहानी। प्राचीन काल में लोगों के पास यातायात के कोई साधन नहीं थे, वे पैदल चलते थे तथा अपना सामान अपनी पीठ पर लाद कर ले जाते थे। बाद में मानव यातायात के लिए पशुओं का उपयोग करने लगे। प्राचीन काल में जल मार्गों में आने जा, आने जाने के लिए नाव का उपयोग किया जाता था। आरंभ में लकड़ी के लट्ठों से उनमें खोखली कोहलियां बनाई जाती थी, नावें चलाई जाती थी, जिसके पश्चात लोगों ने लकड़ी के विभिन्न टुकड़ों को आपस में जोड़कर नाव की आकृति बनाना सीख लिया। मतलब कि जैसे जैसे समय व्यतीत हुआ, आवश्यकता हुई, वैसे वैसे लोगों ने नए नए आविष्कार करना शुरू कर दिया। जीवों की आकृतियों के दृश्य जो है यहाँ दिए गए हैं। आगे लिखा है, पहिए के आविष्कार ने यातायात की प्रणाली में अत्यंत महत्वपूर्ण परिवर्तन लाए। पिछले हजारों वर्षों में पहिए के डिजाइन में सुधार किए गए। पहियों पर चलने वाली गाड़ियों को खींचने के लिए पशुओं का उपयोग किया गया। उन्नीसवीं शताब्दी के आरंभ तक भी लोग एक स्थान से दूसरे स्थान तक परिवहन के लिए पशुओं, नावों और जहाजों पर निर्भर थे। वाष्प इंजन के आविष्कार से परिवहन के नए साधनों का विकास हुआ। वाष्प इंजन से चालित वाहनों, सवारी गाड़ियों तथा मालगाड़ियों के डिब्बों के लिए रेल की पटरियों का रेल की पटरियों का निर्माण किया गया। इसके पश्चात मोटर कार, ट्रक तथा बस जैसे स्वचालित वाहन आए। जल पर परिवहन के साधन के रूप में मोटर से चलने वाली नाव और जहाज़ों का उपयोग होने लगा। उन्नीसवीं शताब्दी के आरंभ के वर्षों में वायुयान का विकास हुआ। ठीक है, तो एक कहानी दी गई है, उसको आप एक बार पढ़ लीजिएगा। या डेस्क कितना चौड़ा है, ठीक है, तो यह उसके बारे में बताया गया है कि अगर कोई किसी चीज़ की मापन करना हो तो हम कैसे उसे मापेंगे। ठीक है, तो यह उसी के बारे में यहाँ बताया गया है। लिखा है, लोग यह कैसे पता लगाते हैं कि वह कितनी दूरी चले हैं। क्या आप, क्या मतलब आप यह कैसे पता लगाएँगे कि आप अपने स्कूल तक की दूरी पैदल चलकर तय कर सकते हैं अथवा स्कूल पहुँचने के लिए आपको बस अथवा रिक्शे की आवश्यकता होती है। जब आपको कुछ खरीदना होता है तब क्या आपके लिए बाजार तक पैदल जाना संभव होता है? क्या आप इन प्रश्नों के उत्तर कैसे कर देंगे? मतलब कहने का मतलब है कि जब हम कहीं आते जाते हैं तो हम जब तक दूरियों का मापन नहीं करते हैं तब तक हमारे लिए वो चीज़ें असंभव हो जाती हैं। ठीक है, तो उसी चीज़ को यहाँ पर बताया गया है। लिखा है कोई स्थान कितना दूर है या प्राय जानना महत्वपूर्ण होता है ताकि हम यह अनुमान लगा सकते हैं कि वहाँ पहुँचने के लिए हम किस साधन का उपयोग कर सकते हैं। जैसे पैदल चल सककर, बस से, रेलगाड़ी से, पानी जहाज से, वायुयान से या अंतरिक्ष यान, किसका हम उपयोग कर सकते हैं कहाँ जाने के लिए। जैसे अगर हमें अंतरिक्ष में जाना हो तो हम बस से नहीं जा सकते हैं, हम, हम गुब्बारा उस पर जो है क्या कहते हैं पैराशूट से नहीं जा सकते, तो उसके लिए हमें अंतरिक्ष यान की आवश्यकता पड़ेगी ही। तो उसी के बारे में यहाँ बताया गया है। तो सब चीज़ का एक अपना मापन होता है। ठीक है, तो यहाँ लिखा है ऐसा लगता है कि जो मेज होती है, डेस्क होती है, कि लंबाई दो डंडों की लंबाई तथा दो गिल्लियों की लंबाई के योग के बराबर होता है। जो डेस्क के मध्य में रेखा खींचने पर दोनों जो है प्रश्न दिखाई देते हैं, क्योंकि दोनों को आधा आधा डेस्क में मिल जा मिल गया। मतलब एक बताया गया है कि कैसे उसको मापा जाता है, तो आधा आधा करके इसको मापने की एक विधि बताई गई है, उसको आप यहाँ पे एक बार देख लेना, बाकी इसमें कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पर आगे लिखा हुआ है, यहाँ से देखते हैं, लिखा है वह एक कार्य कर सकते हैं, एक छोटी डोरी लें और, और इस पर दो चिन्ह लगाएँ, या डोरी की एक लंबाई होगी जो वह डेस्क की लंबाई दो डोरी की लंबाई के पदों के माप होती है। मतलब एक मापने की विधि बताई गई, इसमें ऐसा कुछ नहीं है जो आपको हम बता सकें, जिसमें क्योंकि एक कहानी बताई गई, एक रूपरेखा बताई गई है बच्चों को। ठीक है, तो उसको केवल आपको देख लेना, एक बार पढ़ लेना, बाकी इसमें ऐसा कुछ नहीं है। आगे लिखा है कुछ मापन, तो क्या मापन है, लिखा है आप इस क्रियाकलाप को समूह में एक एक करके कीजिए। अपने पैर की लंबाई को लंबाई का एक मापन मानकर अपनी कक्षा के कमरे की लंबाई मापिए। मतलब एक लंबाई का मापन का तरीका यहाँ बताया गया है। ठीक है, उसी को यहाँ देखना है। ठीक है, आगे यहाँ लिखा हुआ है मापन के मानक मात्रक क्या होते हैं, लिखा है, बाकी उसको देख लीजिएगा, उसमें कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। प्राचीन काल में पैर की लंबाई, अंगुली की लंबाई, चौड़ाई तथा एक कदम की दूरी, इन सभी मापों का मापन मात्रक के रूप में सामान्य उपयोग होता था। ठीक है, लिखा है, हड़प्पा सभ्यता के लोगों ने अवश्य ही लकड़ी के बहुत अच्छे मापन का प्रयोग किया होगा, क्योंकि यह खुदाई से प्राप्त परिशुद्ध ज्यामितीय रचनाओं को देखने, मतलब उस काल में भी लोग मापने का काम करते थे। कोहनी से उंगली के छोर तक की लंबाई, जिसे हाथ कहते हैं, लंबाई के मापन के रूप में प्राचीन काल में मिस्र में उपयोग किया जाता था, आज भी किया जाता है। लोग एक हाथ कहते हैं ना, एक हाथ, दो हाथ, तीन हाथ, ऐसे नापते हैं, तो ऐसे भी आज भी हम हाथ से भी लंबाई को मापते हैं। संसार के विभिन्न भागों में लोग लंबाई के मात्रा के रूप में फुट का जो है उपयोग करते हैं। तो लंबाई का एक मात्रा क्या हो गया, फुट हो गया। अलग-अलग क्षेत्रों में फुट की लंबाई थोड़ी भिन्न होती है, सब जगह अलग-अलग होती है। लोग एक गज अपना फै, जो है फैली बाह के सिरे से अपने जो है ठोड़ी तक मापते हैं। रोमवासी अपने पग अथवा कदमों से लंबाई मापते थे। तो हर जगह लंबाई मापने का अपना अलग-अलग तरीका है, उसी के बारे में यहाँ बताया गया है। ठीक है, लिखा है प्राचीन काल में छोटी लंबाइयों को मापने के लिए अंगुल अथवा अथवा मुट्ठी का उपयोग किया जाता था। आज भी भारत के कई शहरों में हम पुष्प विक्रेताओं को पुष्पहारों को बेचते समय अपनी भुजाओं का उपयोग लंबाई के मात्रक रूप में करते देखते हैं। तो लंबाई अपने हाथ से लोग मापते थे, धीरे-धीरे उसी का विकास हुआ है। लिखा तथा प्रत्येक व्यक्ति के शरीर की आयामों में थोड़ी भिन्नता हो सकती है, शायद इसी कारण भी मापन में उलझने आई होंगी। 1790 में फ्रांसीसियों ने मापन की एक मानक प्रणाली की रचना की जिसे मीट्री पद्धति कहते हैं। तो मीट्री पद्धति का आविष्कार कब किया गया? तो फ्रांसीसियों ने किया था 1790 में। इसको आपको नोट कर लेना है। ठीक है, लिखा है एक जो है समानता, ठीक है, एक समानता के लिए समस्त संसार के वैज्ञानिकों ने मापन के मानक मात्रकों के एक सेट को स्वीकार कर लिया। आजकल जिस मात्रक प्रणाली का उपयोग होता है उसे अंतर्राष्ट्रीय मात्रक प्रणाली मा, मात्रक प्रणाली अथवा एसआई मात्रक कहते हैं। लंबाई का एसआई मात्रक मीटर होता है। ये सब क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आ चुका है। ठीक है, आगे यहाँ लिखा हुआ है जो है जिसमें आपको ज्यामितीय बांस का 15 सेंटीमीटर पैमाना भी दिखाया गया है। तो लंबाई का मात्रक दिखाया गया है। आगे लिखा है प्रत्येक मीटर को 100 बराबर भागों में विभाजित किया जाता है, इन्हें सेंटीमीटर कहते हैं। तो मीटर से क्या बनता है? सेंटीमीटर। एक सेंटीमीटर के 10 बराबर भाग होते हैं जिन्हें हम मिलीमीटर कहते हैं। अब ये सब चीज़ें कहाँ मिलेंगी आपको? तो ये सब चीज़ें आपको यहीं मिलेंगी समझने के लिए। ठीक है, तो याद रखना मीटर को 100 बराबर भागों में बांटेंगे तो सेंटीमीटर, और सेंटीमीटर को 10 बराबर भागों में बांटेंगे तो मिलीमीटर मिलेगा। ये यहाँ पे दिया गया है, यही सब क्वेश्चन एग्जाम में आता है। तो एक से एक मीटर बराबर 100 सेंटीमीटर और एक मतलब सेंटीमीटर बराबर 10 मिलीमीटर। आगे लिखा है लंबाई के बारे में, लंबी दूरियों के मापन के लिए मीटर एक सुविधाजनक मात्रक नहीं है। इसके लिए हम एक बड़े मात्रक को परिभाषित करते हैं जिसे हम किलोमीटर कहते हैं। तो जब हम लंबी दूरी मापते हैं तो उसके लिए हम किलोमीटर का उपयोग करते हैं और एक किलोमीटर बराबर 1000 मीटर होता है, आप सबको पता ही होगा।
लिखा है, अब हम अपने सभी मा, मापन क्रियाकलापों को मापन पैमानों का उपयोग करके दोहरा सकते हैं। क्या लंबाई को ऐसा ही मात्रक से माप सकते हैं? ऐसा करने से पहले हमें दूरियों और लंबाई मापने के सही ढंग का जानना होगा। लिखा है, लंबाई के यथार्थ परिशुद्ध मापन क्या होता है? तो लंबाई के बारे में यहाँ पे और डिटेल में दिया गया है, ठीक है। यहाँ लिखा है, अपने दैनिक जीवन में हम विभिन्न प्रकार की जो है मात्रक युक्तियों का उपयोग करते हैं। लंबाई मापने के लिए हम मीटर पैमाने का उपयोग करते हैं। तो ठीक है, दर्जी जो होता है वो मापक फीते का उपयोग करता है, जबकि कपड़े के जो है व्यापारी मीटर छड़ काम में लाते हैं। किसी वस्तु की लंबाई मापने के लिए आपको किसी उपयुक्त युक्ति का चयन करना चाहिए। उदाहरण के लिए किसी व्यक्ति, किसी वृक्ष का घेर अथवा अपने सीने वक्ष की माप के लिए आप मीटर पैमाने का उपयोग नहीं करते हैं। ऐसी ऐसी मापन के लिए आप जो आप जो है मात, जो मापक के रूप में क्या इस्तेमाल करते हैं, फीता अधिक सुविधाजनक होता है। हम फीते से अपने जो है सीने को मापते हैं, ठीक है। लिखा है, छोटी लंबाई जैसे आपको पेंसिल की लंबाई मापने के लिए आप अपने ज्यामितीय बॉक्स से 15 सेंटीमीटर पैमाने को काम में ला सकते हैं। तो याद रखना, जो हमारा स्केल होता है उससे भी हम चीज़ों की जो है माप करते हैं, ये उसी के बारे में यहाँ बताया गया है। लंबाई मापते समय हमें निम्नलिखित सावधानियां बरतने की आवश्यकता होती है। पहला क्या होता है, ठीक है, तो लिखा है कि पैमाने को वस्तु के संपर्क में उसकी लंबाई के अनुदिश रखिए। पहला, कुछ पैमाने के सिरे टूटे हो सकते हैं, आप इन पैमानों के शून्यांक स्पष्ट नहीं हो सकते। मतलब कि जब कोई चीज़ मापते कुछ चीज़ें टूट जाती है तो उससे भी हमें मापने में कठिनाई होती है, उसी को यहाँ दिया गया है। मापन लेने के लिए आँख की सही स्थिति महत्वपूर्ण होती है। आँख की स्थिति भी बहुत सही महत्वपूर्ण होनी चाहिए। अगर कोई यहाँ व्यक्ति बैठा तो उसके और इसके बैठने तीनों में क्या होता है, अंतर होता है, उसी को यहाँ बताया गया है, ठीक है। इसको आप एक बार देख लेना, बाकी इसमें कुछ महत्वपूर्ण नहीं है। तो एक सब क्रियाकलाप हैं, बाकी इसमें आप देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। यहाँ लिखा है किसी वक्र रेखा की लंबाई का मापन। हाँ, अगर वक्र रेखा है तो उसकी लंबाई कैसे मापते हैं, तो लिखा है हम किसी वक्र रेखा की लंबाई सीधे ही मीटर पैमाने का उपयोग करके नहीं माप सकते हैं। वक्र रेखा की लंबाई मापने के लिए हम धागों का उपयोग कर सकते हैं। अगर कुछ वक्र है तो उसको हम मापने के लिए लंबाई का इस्तेमाल धागे के रूप में करते हैं, ठीक है। लिखा हुआ है यहाँ पे वक्र रेखा ए बी की लंबाई मापने के लिए किसी धागे का उपयोग कीजिए। धागे के एक सिरे, जैसे यहाँ पे दिया गया है, आप देख सकते हैं, एक जैसे ए है और यहाँ पर बी है, तो ये एक तरह से वक्र है। तो इसको मापने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक धागे का सहारा लेना पड़ेगा, क्योंकि वो जो है लंबाई सीधी नहीं है। धागे के एक सिरे पर गांठ बांधिए, इस गांठ को बिंदु ए पर रखिए।
अब धागे को अपनी उंगलियों और उससे जो है तने द्वारा तना हुआ रखकर अपने सिरे छोटे भाग को रेखा के अनुदिश रखिए। मतलब एक मापने की विधि बताई गई है कि इसको हम मीटर से नहीं माप सकते हैं सीधे, इसके लिए हमें धागे नुमा और चीज़ों की आवश्यकता होती है, वही बताया गया है। फिर लिखा है हमारे चारों ओर गतिशील वस्तुएँ, तो लिखा है हमारी चीज़ें आसपास की चीज़ें बहुत चीज़ें गति गतिशील होती हैं। तो क्या होता है, तो लिखा है उन वस्तुओं के बारे में सोचिए जो आप आपने हाल ही में देखी हैं, ठीक है, उनकी सूची बनाना है, एक बच्चों को होमवर्क दिया गया है, ठीक है। लिखा है कि जो है सूची में स्कूल का बस्ता, मच्छर, मेज, कुर्सियों पर बैठे व्यक्ति, इधर उधर जाते लोग आदि को हो सकते हैं। इसके अतिरिक्त तितलियां, कुत्ते, गाय, आपका हाथ, छोटा बच्चा, ये सब गति करते हैं, तो सबकी गतियों की भिन्नताएं अलग अलग होती हैं, उसी को बताया गया है। तो लिखा है आगे इसमें कौन गतिशील है और कौन विराम है, इसको एक परीक्षण करना है, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्रियाकलाप छह की ओर देखते हैं। तो लिखा है कोई ऐसा स्थान चुनिए जहां चींटियां हों। इस स्थान के निकट कागज की एक बड़ी सीट फैलाकर इस पर कुछ ची, चीनी रखिए। चींटियां इस चीनी की ओर आकर्षित होंगी क्या, तथा आप शीघ्र ही इस कागज की सीट पर बहुत सी चींटियों को रेंगते हुए देखेंगे। किसी एक चींटी के लिए जब वह कागज की सीट पर तुरंत रेंग चुकी हो तो पेंसिल से उसकी जो है स्थितियों के निकट छोटे छोटे चिन्ह अंकित कीजिए। जैसे जैसे यह जैसे जैसे यह कागज पर रेंगती जाएं, आप इसकी स्थितियों पर चिन्ह अंकित करते जाइए। मतलब कहने का मतलब है कि अगर चींटी कहीं जा रही है, ठीक है, एक स्थान दूसरे स्थान, तो उसको आप अगर पेंसिल से रंग उसको करेंगे तो यह उसकी दूरी हो गई, चलने की दूरी हो गई, वही उसको यहाँ पर बताया गया है। तो कुछ समय के पश्चात कागज की सीट को इधर उधर हिला करके इस पर से चींटी और जो है चीनी और चींटियों को हटा दीजिए। इन विभिन्न बिंदुओं जैसे अपने आप कागज पर अंकित किया है को सिरों तीनों द्वारा तीरों द्वारा जोड़ करके चींटी की गति की दिशा दर्शाएं। वह हर बिंदु के जो है देखेंगे कि अपने अंकित किया है कुछ सेकंडों के समय अंतराल में चींटियों ने कहाँ कहाँ गति की है वह दर्शाया गया है। तो उसी को बारे में यहाँ बताया गया है कि कैसे किसी चीज़ की लंबाई हम माप सकते हैं जब वो चीज़ें सीधी ना चल रही हों तब। लेकिन यहाँ आगे लिखा हुआ है कि अगर कोई चीज़ ऐसी भी हो, जैसे वस्तुओं के समूह बनाते समय आपने जैसे घड़ी, सिलाई की मशीन अथवा बिजली का पंखा जैसे वस्तुओं को किस समूह में रखते हैं, तो ये सब स्थित हैं, मतलब स्थिर हैं लेकिन स्थिर होकर के गति करती हैं। तो क्या ये वस्तुएं एक स्थान दूसरे स्थान तक गति कर सकती हैं? नहीं। क्या आपने क्या आप इनके किसी भाग में कोई गति देखते हैं? पंखे की पंखुड़ियां अथवा घड़ी की सुइयां कैसी गति करती हैं? क्या इनकी गति चींटी अथवा रेलगाड़ी गति जैसी है? आइए अब हम कुछ प्रकार की गतियां देखते हैं जिससे हम विभिन्न प्रकार की गतियों को समझने में सहायता मिलेगी। तो कुछ चीज़ें होती हैं जो स्थिर होती हैं तब गति करती हैं। तो यहाँ देख सकते हैं आप, लिखा है गति के प्रकार। आपने सीधी सड़क पर किसी वाहन की गति, किसी परेड में सिपाहियों के मार्च फास्ट की गति अथवा किसी गिरते पत्थर की गति का परीक्षण किया होगा। यह किस प्रकार की गति है? सौ मीटर दौड़ प्रतियोगिता में धावक भी सरल रेखा के अनुदिश दौड़ते हैं। क्या आपने अपने चारों ओर देखकर इसी प्रकार की और अधिक अधिक उदाहरण सोच सकते हैं? तो आप देख सकते हैं, जैसे पहला है चित्र है, रोड पर गाड़ियां चल रही हैं। एक है सरल रेखीय गति में आपका सिपाही परेड कर रहे हैं। एक यहाँ पर है आपका, उसके बारे में अलग बताया गया है, ठीक है, ये चीज क्या है अलग बताया गया है, ठीक है। ठीक है, इन सभी उदाहरणों से हम देख सकते हैं कि वस्तुएं सरल रेखा के अनुदिश गति करती हैं, इसी प्रकार की गति को सरल रेखीय गति कहते हैं। तो इन्हें हम क्या कहते हैं, सरल सरल रेखीय गति कहा जाता है। आगे है, एक पत्थर लीजिए, इससे एक धागा बांधिए तथा अपने हाथ से इसे तेजी से घुमाइए। पत्थर की गति को ध्यान से देखिए। हम देखते हैं कि पत्थर वृत्तीय पथ पर अनुदिश गति कर रहा है। तो अगर हम एक पत्थर लेते हैं और यहाँ हाथ से पकड़ते हैं तो पत्थर घूमेगा जब ऐसे ऐसे और रस्सी से, तो जब उसकी गति क्या कहते हैं, अनुदिश गति कहा जाता है, वृत्तीय गति कहते हैं उसे। इस गति में पत्थर की आपके हाथ से दू, दूरी सामने समान रहती है, मतलब कि जब हम घुमाते हैं तो उसकी दूरी हमारे हाथ से क्या रहती है, समान रहती है। इस प्रकार की गति को जो क्या कहते हैं, वर्तुल गति कहते हैं। बिजली के पंखे की पंखुड़ियों पर अंकित किसी चिन्ह की गति किसी घड़ी के सेकंड की सुई की गति वर्तुल गति के उदाहरण है। अब आप समझ सकते हैं कि पंखा किस गति का समान है, घड़ी के है, तो उसे हम वर्तुल गति कहते हैं। आगे है, बिजली का पंखा अथवा घड़ी स्वयं एक स्थान से दूसरे स्थान तक गति नहीं कर सकती, परंतु पंखे की पंखुड़ियां घूर्णन करती हैं और ऐसा तथा ऐसा ही घड़ी की सुइयां भी करती हैं। यदि हम पंखे की पंखुड़ियों और घड़ी की सुइयों पर कहीं किसी प्रकार का कोई चिन्ह अंकित कर दे तो घूर्णन करते समय पंखे अथवा उसके केंद्र के चिन्ह की दूरी समान होगी, तो उसी को यह बताया गया है। अब आप इसको समझ गए होंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक एक चित्र बना है रहट का। रहट मतलब होता है ये जो बैल होता है वो चलता था और पानी उसी से निकलता था। पहले प्राचीन काल में इसी से सिंचाई होती थी, इसे रहट कहा जाता है, ठीक है। एक है आपका पंखा, एक है आपका जो है ये क्या कहते हैं वर्तुल गति के सब उदाहरण है। जैसे एक दिशा सूचक होता है, तो मुर्गा का मुंह जिधर होगा इसका मतलब हवा उधर से दूसरी ओर से उसके अपोजिट चलती है, तो हवा की दिशा ज्ञात करने के लिए इसका इस्तेमाल होता था पहले भी, ठीक है, और आज भी कहीं कहीं होता है। लिखा है अंतराल के बाद अपनी गति को दोहराइए। इस प्रकार की गति को क्या कहते हैं, आवर्त की गति कहते हैं। डोरी से बंधा हुआ वही पत्थर लीजिए जिसे आपने क्रियाकलाप सात में उपयोग किया। अब डोरी को अपने हाथ में थामिए तथा पत्थर को डोरी से लट मतलब लटकने दीजिए। यह एक लोलक है। दूसरे हाथ से पत्थर को एक तरफ खींचिए, मतलब कि अगर मान लीजिए हम कोई इसे लेते हैं और उसको ऐसे बांध देते हैं डोरी से, यहाँ पत्थर है और अगर पत्थर को ऐसे हम घुमाते हैं, ऐसे ऐसे करते हैं तो लोलक गति होती है, ठीक है। तो लोलक गतियां भी होती हैं लेकिन अपने जगह स्थिर है और गति कर रही है, जैसे एक घड़ी को दिया गया है, तो लोलक घड़ियां भी ऐसे होती हैं। लिखा है फिर स्वतंत्र गति के लिए छोड़ दीजिए। लोलक की यह गति आवर्त गति का उदाहरण है। तो लोलक की गति क्या होती है? आवर्त गति होती है, उसी को यहाँ बताया गया है। वृक्ष की शाखाओं का इधर उधर लहराना, झूला झूलते बच्चे की गति, सितार की डोरियों की गति, बजते समय ढोलों की झिल्लियों की गति, ये सभी आवर्त गति के उदाहरण हैं। अब कितना इंपॉर्टेंट चीज यहाँ दे दिया गया है, इसी को हमें वहां समझना है। आगे लिखा है, बाकी इसमें ऐसा कुछ नहीं है, आप इसको देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। आप ये देख सकते हैं, उसी के बारे में यहाँ चीजों को बताया गया है, ठीक है। यहाँ लिखा है आगे, इस अध्याय के अंतर्गत हमने बहुत से मापन क्रियाकलाप को देखा, तो उसी के बारे में यहाँ बता दिया गया है, ठीक है। आगे यहाँ मैं पढ़ देता हूँ इसको। लिखा है तथा कुछ प्रकार की गतियों के विषय में चर्चा की, की है। हमने देखा कि समय के साथ स्थिति में परिवर्तन को गति कहते हैं। स्थिति में हुए इस परिवर्तन को हम दूरी मापन द्वारा ज्ञात कर सकते हैं। लिखा है हम हमसे जो है हमें यह जानकारी मिलती है, इससे हमें यह जानकारी मिलती है कि कोई वस्तु कितनी धीमी अथवा तीव्र गति कर रही है। फर्श पर घोघे का रेंगना, तितली का एक पुष्प से दूसरे पुष्प पर मंडराना, नदी का प्रवाहित होना, वायु का वायुयान में ऊंचाइयों तक उड़ना, पृथ्वी के परितः चंद्रमा द्वारा गति करना, हमारे शरीर में रुधिर का परिसंचरण करना आदि सभी उदाहरण हमारे चारों ओर अनेक प्रकार के स्थानों गतियों के दर्शाते हैं। तो गतियां कई तरह का होती हैं, कैसे होती हैं, सब मैंने बता दिया, उसको एक बार आप लोग देख लीजिएगा। यहाँ कुछ नोट्स दिया गया है, उसको देख लेते हैं। लिखा है, एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के लिए परिवहन के विभिन्न साधनों का उपयोग किया जाता है। प्राचीन काल में लोग पैर की लंबाई, उंगलियों की लंबाई द्वारा जो है लंबाई मापते थे। अब हम मात्रकों अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली एसआई उपयोग करते हैं, इसे समस्त संसार में मान्यता प्राप्त है। एसआई मा-, मापकों में लंबाई का मात्रक मीटर होता है। सरल रेखा के अनुदिश गति को हम सरल रेखीय गति कहते हैं। वार्तुल गति में कोई वस्तु इस प्रकार गति करती है कि उस वस्तु की किसी नियत बिंदु से दूरी समान होती है। जिसे आप डंड वो लेते हैं, धागा लेते हैं, डोरी लेते हैं, उसमें जब हम पत्थर बांधते हैं जो घुमाते हैं, ठीक है। आगे लिखा ऐसी गति जो एक निश्चित समय अंतराल के पश्चात दोहराती है उसे हम आवर्त गति कहते हैं, जैसे लोलक हो गया। तो ये बहुत महत्वपूर्ण जो चीजें थी मैंने बता दिया, उसको एक बार आप देख लीजिएगा, ठीक है।